दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel grade up civil champions पर। दोस्तों ओके दोस्तों आज हम पढ़ेंगे कि जो wine bottle आपने देखा होगा अक्सर, उसके ऊपर ऐसा cork लगा रहता है, cork रहता है, कभी-कभी कुछ मेटल का भी लगा रहता है। कब cork लगाते हैं, कब मेटल लगाते हैं, cork ज्यादातर हम क्यों लगा देते हैं, मेटल के क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज हैं, cork ही क्यों लगाते हैं और कुछ क्यों नहीं यार। cork आपको पता है दुनिया में जितने भी cork हैं जो Wine की बोतल के ऊपर लगाए जाते हैं, उनमें से सारे तो नहीं, लेकिन मोर देन 60% पूरे वर्ल्ड में पोर्चुगल में बनता है, क्योंकि एक खास ट्री ओक ट्री से बनता है। और जो ओक ट्री का भी लकड़ी काट के ओक बन, ओक ट्री से बनता है ना ये cork, ये कोई आम आदमी नहीं निकाल सकता है काट को, उसको काटने के लिए भी स्पेशली डिजाइन स्किल लेबर चाहिए होते हैं दोस्तों। तो cork ही क्यों, या कभी-कभी ये जो मेटल का है ये ही क्यों, ये सारा सेशन हम इस छोटे सेशन में जानेंगे दोस्तों। ओके तो दोस्तों समझो कि ये cork ही क्यों बनाया गया। एक बहुत अच्छा SOM का आपको फॉर्मूला आता है दोस्तों, और वो पॉइजन रेशियो के ऊपर है। और पॉइजन रेशियो क्या होता है, minus of lateral strain upon longitudinal strain. दोस्तों पॉइजन रेशियो की वैल्यू ज्यादातर मेटल्स के लिए जो इंजीनियर, सिविल इंजीनियर अपने यूज करता है वो होता है 0.25 से 0.33 के बीच में, ठीक है। स्टील, एल्यूमिनियम, कॉपर, इन सब का वैल्यू 0.25 से लेके 0.33 के बीच में होता है। वन पॉइंट टू फाइव मतलब वन बाय फोर से लेके 0.33 मतलब वन बाय थ्री के बीच का होता है, ठीक है दोस्तों। 0.5 से ज्यादा किसी का नहीं होता है, 0.5 रबर का होता है, परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल का होता है। और नेगेटिव, नेगेटिव का कहानी भी इस वीडियो के अंत में बताऊंगा दोस्तों कि नेगेटिव पॉइजन रेशियो का मतलब क्या है। ज्यादातर वैल्यूज में आपके पास म्यू हमेशा पॉजिटिव होता है, ह्यूमन टिश्यूज को छोड़कर और सोप पॉलीमर। क्यों होता है नेगेटिव बताता हूं दोस्तों, इस पर बाद में आते हैं अपन। क्योंकि दोस्तों मैं अगर इस पे ऐसा कुछ फोर्स लगाता हूं, इस पे मैं ऐसा कुछ फोर्स लगाता हूं, दुनिया का कोई भी माइकल लाल इसको बता देगा कि ये डिफॉर्म होके ये ऐसा होने वाला है, डिफॉर्म होके ऐसा होने वाला है। लॉन्गिट्यूडनल क्या होता है, along the direction of force. तो along the direction of force की लेंथ बढ़ी मतलब कि पॉजिटिव, और लेटरल मतलब perpendicular to the direction of force, यहां पर उसकी लेंथ कम हुई तो मतलब माइनस, तो ये प्लस ये माइनस एक और माइनस के साथ म्यू पॉजिटिव में आ जाता है 99% केस में ह्यूमन टिश्यूज और पॉलीमर्स को छोड़ के, ठीक है। या एक अगर पिचका रही है तो टेंसाइल स्ट्रेस लगाया था, अगर हम एक पिचका रहे हैं तो एक तरफ से बढ़ जाएगा, ठीक है। लेकिन म्यू ऑफ cork कितना होता है दोस्तों, बिल्कुल आप सारे champions जानते हैं कि जो म्यू ऑफ cork होता है, जो ओक ट्री से बना होता है, ज्यादातर पोर्चुगल में होता है, ये जीरो होता है दोस्तों, जीरो। जीरो का मतलब दोस्तों कि लेटरल स्ट्रेन इसमें जीरो होगा। मतलब ये जो भाई साहब cork दिख रहे हैं, इन भाई साहब cork में मैं अगर मैं ऐसा कुछ फोर्स लगाता हूं तो दोस्तों इसकी लेंथ बढ़ सकती है, लेकिन डायामीटर में कोई चेंज नहीं होगा।
अगर, अरे मेरे भाई म्यू जीरो का मतलब क्या हो गया, म्यू जीरो का मतलब क्या हो गया कि ये न्यूमरेटर जीरो है, न्यूमरेटर जीरो तो अगर मैं इसको ऐसा खींचता हूं या दबाता हूं तो ये चाहे कुछ भी हो ये वैल्यू जीरो होने वाली है, मतलब इसका डायमीटर में कोई चेंज नहीं होने वाला, लेंथ चेंज हो सकता है, समझ गए, ठीक है। तो दोस्तों, दोस्तों जब ये भाई साहब बूढ़ा हो या कोई भी आदमी इसको cork की बोतल, जब ये Wine की बोतल पे cork खींचता है तो दोस्तों उसके डायमीटर में कोई चेंजेस नहीं होने वाला, या वो कंप्रेस भी करता है सपोज कभी, तब भी उसके डायमीटर में कोई चेंज नहीं होने वाला, क्योंकि म्यू तो cork के लिए होता है जीरो, म्यू cork के लिए जीरो मतलब लेटरल स्ट्रेन जीरो, लेटरल स्ट्रेन क्यों न्यूमरेटर में आता है ना, लेटरल स्ट्रेन जीरो मतलब जब तुम ऐसा फोर्स लगाते हो तो डायमीटर में कोई चेंज नहीं होने वाला, क्योंकि यदि डायमीटर में चेंज हो जाता, क्योंकि यदि डायमीटर में चेंज हो जाता तो ये कांच की बोतल का डायमीटर तो कांस्टेंट है और ब्रिटल मटेरियल टेंशन में बहुत वीक होता है, ब्रिटल मटेरियल टेंशन में बहुत वीक होता है, जैसे कंक्रीट टेंशन में वीक होता है। तो अगर तुमने इस पे फोर्स लगाते तो अगर टेंसाइल फोर्स लगाओगे देखो तब तो ये कम होगा, लेकिन कंप्रेसिव फोर्स लगाते और ये दोस्तों कंप्रेसिव फोर्स लगाते तो लेंथ कम होती, डायमीटर बढ़ता, तो ये बोतल फूट सकती थी दोस्तों, फूट सकती थी। तो मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूं कि वो हमेशा पैक रहे दोस्तों। एजिंग Wine पुरानी होने के साथ ज्यादा मजा आता है ना दोस्तों, Wine पुरानी होने के साथ ज्यादा मजा आता है ना, तो एजिंग प्रोसेस चलता है यहाँ पे दोस्तों। तो जितनी पुरानी बोतल होगी एजिंग प्रोसेस चलता है। तो मैं नहीं चाहता है कि ये कंप्रेस भी हो या इलोंगेट भी हो, तो लेटरल स्ट्रेन जीरो होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। एक और कारण है, तो खैर civil engineering point of view से था, एक और कारण है कि मैं cork यूज करता हूं दोस्तों, क्योंकि cork में ऐसे छोटे-छोटे वॉइड्स होते हैं, आप देख पा रहे होंगे ऐसे छोटे-छोटे वॉइड्स होते हैं, और एक Wine की सही एजिंग के लिए ताकि मजा आए पीने के बाद 1 मिलीग्राम ऑक्सीजन चाहिए होता है, 1 मिलीग्राम ऑक्सीजन चाहिए होता है पर ईयर, एक साल में। और cork जो स्पेशल ट्री ओक से बनता है उसमें वॉइड्स इस तरीके के होते हैं कि एक पूरे साल में लगभग लगभग एक मिलीग्राम ऑक्सीजन, एक मिलीग्राम ऑक्सीजन ही अंदर जाता है, उससे कम भी नहीं और उससे ज्यादा भी नहीं, क्योंकि दोस्तों फर्मेंटेशन से होता है ना, उससे ज्यादा ऑक्सीडेशन, ज्यादा आपको उसको अच्छा भी नहीं करना है, तो फिर वाइन, Wine ही किस बात की रही, वो तो सड़ा सड़ा के बनाते हैं ना Wine को। तो, तो 1 मिलीग्राम से ज्यादा भी नहीं, कम भी नहीं। और वो स्पेशल ओक ट्री जो मैक्सिमम पोर्चुगल में पाया जाता है उसमें ऐसे वॉइड्स होते हैं तो 1 मिलीग्राम ऑक्सीजन ही पहुंच रहा है, ना ज्यादा ना कम, एकदम कम पहुंचने से भी भाई साहब जहरीली खतरनाक ही बन जाएगी। अच्छा दोस्तों, ये प्लास्टिक मेटल का कभी यूज कर लेते हैं, इसका दोनों के अपने अपने फायदे हैं, ऐसा मैं कुछ नहीं कह रहा हूं। एक तो इसका ये फायदा है दोस्तों कि 1 मिलीग्राम ऑक्सीजन वाला फायदा है इसमें, ना उससे ज्यादा चाहिए ना उससे कम चाहिए, और इसमें ऐसे वॉइड्स होते हैं कि लगभग लगभग वन, वन मिलीग्राम ही जाता है। इस वाले में नुकसान क्या है भाई साहब, इस वाली बोतल में कि अगर कोई Wine जो एजिंग के साथ क्योंकि अच्छी हो जाती है तो इसमें ऑक्सीजन नहीं जा पाएगा, तो वो अलग वहां पे इसको यूज नहीं करेंगे। लेकिन दोस्तों हमको थोड़ा सा ये थोड़ा सा कम नॉलेज है कि हम समझ लेते हैं कि Wine हमेशा पुरानी होने के साथ, एजिंग होने के साथ अच्छी होगी। कुछ वाइन्स ऐसी भी होती हैं जो एजिंग होने के साथ फर्मेंट ज्यादा ही हो जाती हैं, जो हमारे बॉडी के लिए खराब भी हो सकती है। तो वहां पे हम इस तरीके के बोतल यूज कर सकते हैं जहां पे पुरानी होने से कोई बहुत ज्यादा फायदा नहीं होने वाला, ओके, क्योंकि ये ऑक्सीजन दे नहीं पाएगा, ऑक्सीजन दे नहीं पाएगा तो वो खराब हो सकती है। तो वहां पे जहां पे हमको पुराना नहीं करना है Wine को, पुराने होने से कोई फायदा नहीं होने वाला है, वहां पे हम इस तरीके यूज कर सकते हैं। और रिसाइकलेबल भी होता है, चीपर भी होता है, ओके। ये भैया ओक ट्री का बहुत महंगा आता है। तो पॉइजन रेशियो का पूरा कॉन्सेप्ट समझा कि जब हम इस पे ऐसा दोस्तों फोर्स लगाएंगे लॉन्गिट्यूडनल, तो क्योंकि पॉइजन रेशियो cork का जीरो होता है तो लेटरल स्ट्रेन जीरो होगा। तो अगर मैं यहां से ऐसा फोर्स लगाता हूं तो लेटरल स्ट्रेन डायमीटर में कोई चेंज नहीं होने वाला। तो जो बोतल थी, जो बोतल थी दोस्तों, उस पर जो हमने cork लगाया वो एकदम एयर टाइट भी रहेगा, ये डायमीटर में कुछ चेंज ही नहीं होने वाला। और डायमीटर बढ़ता तो ये कांच की बोतल को तोड़ सकता था, डायमीटर कम होता तो फिसल सकता था, एयर ज्यादा आ सकती थी। तो दोस्तों इसीलिए हम यूज करते हैं। अच्छा दोस्तों, ये सारे म्यू की वैल्यू हैं। अगर आपसे म्यू पूछे इंजीनियरिंग मेटल्स का तो जीरो से पॉइंट फाइव, उसमें भी अगर पूछे जो खासकर हम यूज करते हैं कंस्ट्रक्शन साइंस में तो पॉइंट टू फाइव से पॉइंट थ्री। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछे म्यू ऑफ मेटल्स नहीं, mu of all substances in this world, तो अब नेगेटिव में भी होता है। और दोस्तों म्यू नेगेटिव का फीलिंग समझना, म्यू नेगेटिव का मतलब है, म्यू में तो खैर एक नेगेटिव पहले से ही रहता है, और अगर सोप पॉलीमर ह्यूमन टिश्यू का नेगेटिव आता है दोस्तों, इसका मतलब अगर ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव, मतलब वो ऐसा मटेरियल है कि उसमें अगर मैं ऐसा फोर्स लगा रहा हूं ह्यूमन टिश्यूज में और सोप पॉलीमर में, तो वो इधर भी बढ़ रहा है, इधर भी बढ़ रहा है, इधर भी बढ़ रहा है, इधर भी बढ़ रहा है। सर ये कैसे हो सकता है, सर समझ नहीं आए, क्योंकि ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो नेगेटिव मिलकर नेगेटिव हो जाएगा, ये कैसे हो सकता है? दोस्तों दोनों इस तरीके के उसके मॉलिक्यूल होते हैं कि दोनों तरफ वो बढ़ रहा है, इधर भी उधर भी। सर नहीं आया सर, ये तो आपने जबरदस्ती फिगर बना दी सर, जबरदस्ती फिगर बना दी। अरे समझो बाबा, समझना, नहीं बनाना जबरदस्ती फिगर। एक फिगर, एक ह्यूमन टिश्यू को, मेरे एक टिश्यू को जूम लगा के दिखाता हूं आपको, तो वो कुछ इस तरह, ये हिंजेस हैं दोस्तों, ये हिंज, हिंज होती है ना ऐसी, मेरी तो खैर हाफ हिंज है, मदारी वो तो हूं नहीं मैं सर्कस दिखाने वाला कि थ्री सिक्सटी डिग्री घुमा दूं। हिंजेस हैं, हिंजेस मतलब यहां से घूम सकता है वो। तो ऐसी ये हिंजेस है दोस्तों, इसको मैं ऐसे लगाया फोर्स, तो ऐसे फोर्स लगाने के बाद दोस्तों ये इधर भी बढ़ जाता है और दोस्तों ये इधर भी बढ़ जाता है। इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर होता है उनका कि वो दोनों तरफ बढ़ जाता है, उधर भी बढ़ा वो उधर भी बढ़ा, इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है जहां पे म्यू नेगेटिव होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी और ये Wine bottle का कॉन्सेप्ट की cork क्यों लगाते हैं, उसमें वन मिलीग्राम ऑक्सीजन वाला कॉन्सेप्ट और लेटरल वाला पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, ताकि मैक्सिमम दोस्तों तक ये वीडियो पहुंच सके। और इंटरव्यू में या कभी किसी भी तरीके से उनसे पॉइजन रेशियो और cork के बीच में कुछ भी रिलेशन आए तो झट से वो आंसर दे सके। ग्रेड अप सुपर से आप दोस्तों किसी भी कोर्स पे एनरोल कर सकते हैं। किसी भी डाउट के लिए आप nine six five double zero five two nine zero four पे कॉल कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपने दोस्तों इस वीडियो को जरूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। थैंक यू दोस्तों। ग्रेड अप के साथ सही प्रेप है तो लाइफ सेट है दोस्तों। Thank you.